क्रोध हर किसी को आता है. जब भी किसी की बात बुरी लगती है या किसी का व्यवहार पसंद नहीं आता है, तो गुस्सा आ जाता है. और एक बार जब यहां आता है, तो फिर दिमाग से निकलने का नाम नहीं लेता. ऐसे में आप उस घटना को लेकर बैठ जाते हैं. अगर उस समय वहां पर कोई बात करने वाला नहीं हुआ, तो आप अपने आप से ही बाते करने लगते हैं, बढ़ बढ़ाने लगते हैं. इस सबसे उस व्यव्यप्ती की सेहत पर तो कोई फर्क नहीं पड़ता, पर आपका नुकसान ज़रूर होता है. लेकिन अगर आप चाहें, तो इस स्थिती से बच सकते हैं, इस नुकसान से खुद को बचा सकते हैं. कैसे आईए जानते हैं महात्मा गौतम बुद्ध की इस कहानी के जरिये? एक बार की बात है, एक गाउ में गौतम बुद्ध का प्रवचन चल रहा था. वे कह रहे थे, जब हम क्रोधित होते हैं, तो दूसरों को नुकसान पहुचाने की कोशिश करते हैं. लेकिन उस समय हम इतने आवेशित हो जाते हैं, कि हमारी सोचने समझने की ताकत समाप्त हो जाती हैं. इसलिए क्रोध में हम सही निर्णय नहीं ले पाते और अपना ही नुकसान कर बैठते हैं. बुद्ध की उस सभा में एक गुस्सेल स्वभाव का व्यक्ती भी शामिल था. उसे बात बात पर गुस्सा आ जाता था. आज भी वह अपने परिवार वालों से जगड कर आया था. और उस समय भी उसके दिमाग में उथल पुथल मची हुई थी. इसलिए उसे बुद्ध की बातें अच्छी नहीं लग रही थी. उसे लग रहा था कि जैसे बुद्ध उसे डांट रहे हूं. सबके सामने उसकी बेज़ती कर रही हूं. इससे उस व्यक्ति का क्रोध भड़क गया. वह अपनी जगह से उठा और बुद्ध के पास जा पहुचा. इससे पहले की कोई कुछ समझता उसने बुद्ध के मुह पर थूक दिया. यह देखकर वहां मौजूद लोग भड़क उठे और उस व्यक्ति के बारे में बुरा भला कहने लगे. लेकिन बुद्ध अभी भी अपनी जगह पर शांत बैठे हुए थे. उन्होंने अपना चेहरा पोचा और बोले क्या बात है वत्स तुम्हे कुछ कहना है? उस व्यक्ति ने बुद्ध की बात का कोई जवाब नहीं दिया. वह बिना कुछ कहे वहां से चला गया. यह देखकर एक व्यक्ति से नहीं रहा गया. उसने बुद्ध से पूछा महत्मन उस मूख व्यक्ति ने आपका अपमान किया और आपने उसे कुछ नहीं कहा. उसकी बात सुनकर बुद्ध धीरे से मुस्कराएं और फिर बोले तुमने शायद उस व्यक्ति का चहरा नहीं देखा. वह बहुत परिशान लग रहा था. मुझे लगता है कि वह किसी चिंता में घिरा हुआ था. इसलिए ऐसे व्यक्ति परिशान व्यक्ति को क्या दोश देना. बुद्ध पर थूकने वाला व्यक्ति सभा से उठने के बाद अपने घर चला गया. वह दिन भर बेचैन रहा. उसे अपनी करनी पर पच्चतावा होता रहा. रात में भी वह सो नहीं पाया और बेचैनी में इधर उधर करवट बदलता रहा. अगले दिन वह फिर से बुद्ध की सभा में गया. वहां पहुचते ही वह बुद्ध के चरनों में गिर पड़ा और रोने लगा. यह देखकर बुद्ध ने पूछा क्या हुआ वत्स तुम कर बैठा. रुप्या मुझे क्षमा कर दें. बुद्ध बोले कल की बातें तो कल ही समाप्त हो गई वत्स. कल के बारे में आज क्या सोचना? अगर मैं उस घटना के बारे में सोचता रहता, प्रोध करता तो उससे तो सिर्फ मेरा दिल दुखता. तुम्हें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता. इसलिए बुरी घटना को याद रखना कोई समझदारी की बात नहीं है. इससे हमारी परेशानिया बढ़ जाती हैं और जीवन ठहर जाता है. इसलिए अपरिय बातों और अपरिय घटनाओं को भूलने में ही समझदारी है. जो व्यक्ति ऐसी घटनाओं को भूल जाता है. वही जीवन में आगे बढ़ता है. और जो उन में उल्जा रहता है. उसका जीवन चक्रव्यू के समान हो जाता है. जिसमें से वह चाह कर भी बाहर नहीं निकल पाता है. दोस्तों गुस्सा करना बिलकुल ऐसा होता है कि जहर तो आप पियें और काम ना करें की मर सामने वाला जाए. इसलिए जब भी कभी आपको गुस्सा आए तो इस बात को ध्यान में रखें कि अगर आप किसी से नाराज होते हैं और रूठ कर चुपचाप बैठे जाते हैं तो आप अपना ही नुकसान करते हैं. इससे आपके समय का तो नुकसान होता ही है. आप तभी आप जीवन के प्रवाह के साथ अपने आपको जोड पाएंगे और जीवन का आनंद ले पाएंगे. हम में से ज्यादातर लोग यही समझते हैं कि हमारे दुखों का कारण कोई दूसरा व्यक्ति है. और जब हम ऐसा मानते हैं, तो हम अपने स्वन्यंतरन की कमी और अक शम्ता को अंदेखा कर रहे होते हैं. वास्तव में ये हम पर निर्भर करता है कि हम दूसरों के द्वारा प्रदान की गई नकारात मक्ता को स्विकार करते हैं या नहीं. अगर हम नकारात मक्ता को स्विकार करते हैं, तो हम अपने पैरों पर कुलहाडी मारते हैं. और जब ह हम उसे अस्विकार कर देते हैं, तो घ्रणा, क्रोध, हिंसा हर किसी से मुक्त हो जाते हैं। धन्यवाद